बिस्मिल्ला इर्माइन रहीम असलाम लेकूम वेलकम टू माय चैनल आज मैं आपके साथ शेर करने वाली बहुत ही खुबसूरत कैप्री डिजाइन इस डिजाइन में हमने गोटा पट्टी का यूज किया है और ये मैंने हल्दी मेहंदी फंक्शन के लिए तयार किया था तो जो मैं आपके साथ ये वीडियो आज शेर करने वाली हूँ तो इस कैप्री को बनाने के लिए हमें सिर्फ गोटा पट्टी का ही यूज करना है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कैप्री डिजैन बनाने के लिए मैंने पैंड की कटिंग पहले से कर ली है और मैंने बीच में से स्टीच भी कर लिया है और बॉटम में मैंने यहां पर पेपर कैंवस लगाया है मैं आपको बता देती है मैंने यहां पर चार इंच लिया है चोड़ा इसके बाद मैंने यहाँ पर इसे स्टिक कर लिया है स्टिक करने के बाद में हमें इसे इस तरह से फोल्ड करना है अंदर की तरफ और फिर हम इसके उपर सीधी सिलाई एक लगा देंगे बिल्कुल यहाँ से बहुत ही आसान है ये डिजाइन को बनाना और इसके उपर हम पिंटक्स भी बनाएंगे तो सबसे पहले हम इस सिलाई को कर लेते हैं जो हमने पेपर के अन्वस लगाया था यहां पर हम पिलकुल किनारी पर से एक सिलाई लगाएंगे यह सिलाई हमारी लग चुकी है तो यह देखिए इसके बाद में हमें पिंटक्स लगाना है तो उसके लिए मैंने यहां पर एक इंच पर मांग किया है एक एक इंच का गैप छोड़ते हुए हम निशान लगा देंगे इस तरह से अगर आपको एक इंच का अंदाज़ा हो तो आप डायरीक भी सिलाई लगा सकते हैं तीनो लाईन एक साथ में आप चाहे तो सारी लाईन एक साथ में ड्रॉख कर सकते हैं यहां पर हमें तेन पिंटक्स बनानी है सबसे पहले हम पहले वाली लाईन पर बिलकुल किनारी पर स हमें सिलाई लगानी है, बहुत कम कपड़ा हम साइड में छोड़ेंगे, मोरने के बाद में आप देख सकते हैं कि बराबर एक इंच है या नहीं, तो हमने यहां पर चिक कर लिया है, और बिल्कुल सीधा हम रखेंगे एक कपड़े को, और सीधी सिलाई लगाते चले जाएंग एक लाइन देखिए हमारी तयार हो चुकी है, दूसरी हमें बिल्कुल उसके पास से ही बनानी है, वहाँ पर भी हम एक इंच का गैप छोड़ेंगे मैं आपको दिखा देती हूँ, दिखिए एक इंच है बराबर, आप चाहें तो एक साथ में तीनो लाइन की निशान लगा ले, और बिल्कुल की नाजी पर से हम सिलाई लगाते चले जाएंगे अब तीसरी लाइन बनाने के लिए भी हम दोबारा से एक इंच पर निशान लगाएंगे, यानि एक इंच छोड़ने के बाद में हम यहाँ से साइड से बिल्कुल सिलाई लगाते चले जाएंगे मैं इस डिजाइन में तेन लाइन बना रहे हूँ, आप चाहें तो चार या पांच भी बना सकते हैं इसके हिसाब से ही हम गोटा पट्टी का यूस करेंगे, यानि जितनी लाइन हम बनाएंगे उसके बीच में हमें लेस लगानी है यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ, हमारी तीनों लाइन देखें बिल्कुल तयार है इस स्टेज पर आप प्रेस से इसे अच्छी तरह से बिठा लें, उसके बाद में लेस लगाएं और जो यह नीचे वाला हिस्सा है, हम यहाँ पर एक गोटा पट्टी लगाएंगे उसके बाद में हम बीच-बीच में लगाते चले जाएंगे सबसे पहले हम नीचे वाले हिस्से में लगाएंगे, तो यहाँ पर मैंने देखी गोटा पट्टी को नीचे रखा है और हम इसके उपर से बिल्कुल किनारी पर से सिलाई लगाते चले जाएंगे ये नीचे वाला हिस्सा है और इस तरह गोटा पट्टी लगाने से हमारा जो पाहिचा है नीचे का यानि कैपरी जो डिजाइन हमारी बहुत ज़्यादा अच्छी बन जाती है नीचे के हिस्से में देखिए हमारी गोटा पट्टी अच्छी तरह से लग चुकी है अब हम इस बीच वाले हिस्से में भी गोटा पट्टी लगाएंगे उसके निचे वाले हिस्से में मैंने पहले से ही सादी वाली गोटा पट्टी एक लगा दी है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सादी वाली गोटा पट्टी भी लगाई है और दूसरी लेस भी लगाई है अब जो ये बीच वाला हिस्सा खाली रह गया था इसमें भी हम साधी वाली गोटा पट्टी का यूज़ करेंगे अब हम लास्ट वाली लाइन पर लेस लगाएंगे यानि कि जो हमारा उपर वाला हिस्सा था आखरी वाला इसके उपर हम लगाने वाले हैं गोटा पट्टी को हमने बिल्कुल सिधा रखा है और इसके उपर हम थोड़ी बड़ी स्टीची करते हैं बिल्कुल सिधा हम लगाते चले जाएंगे और जो भी हमने यहां पर गोटापटी उसकी है सब हमने हाफ आफ इंच के गैप पर छोड़के लगाई है यहां हमारी गलेज देखी पूरी लग चुकी है हमारी कैप्री डिजाइन भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत डिजाइन बनके तयार हुई है इस पैंड को मैं आपको पूरा स्टिच करके दिखाऊंगी इसके बाद आप देख सकते हैं इसे थोड़ा सा हम जब प्रेज करेंगे तो यह एलेज जो है वो अच्छी तरह से और बैट जाएगी बहुत ही आसान इस डिजाइन को बनाना तो आप भी अपने पैंड पे इस डिजाइन को ज़रूर ट्राइ करिएगा तो यहाँ पे देखिए हमारी पैंड पूरी तरह से सिल चुकी है और सिलने के बाद में पैंड की गैप्री डिजाइन जो है वो और ज़्यादा खुब्सूरत दिखाई दे रही है उमीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आए हेल्फ लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए डिजाइन के साथ जब तक के लिए टेक केर अल्ला हाफीस